नफरत का माहौल जो 2014 से शुरू हुआ था वो अब भारतीय सेना तक पहुंच चुका है। जी हाँ, किस तरीके से एक भगवा आतंकवादी ने सेना को अपमानित किया है और सेना ने भी उसका ऐसा मायूस कुन जवाब दिया है जो जो लोकतंत्र में, सेक्युलरिज्म में विश्वास करता है वो मायूस हो जाएगा। ये खबर जानकर कि किस तरीके से सेना एक भगवाधारी के सामने हथियार डालती हुई नजर आई है। जी हाँ, दरअसल हम बात कर रहे हैं सुरेश चव्हाणके की, जो लगातार मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाते हैं, हिंदू राष्ट्र के लिए शपथ लेते हैं, दिल्ली में बैठकर ऐलान करते हैं और हजारों की भीड़ के साथ संविधान को ना मानने की शपथ लेते हैं। वही सुरेश चव्हाणके अब सेना से भिड़ गए हैं। उन्होंने सेना को भी टारगेट कर दिया और सेना ने उसका जवाब जिस तरीके से दिया है वो बहुत ही मायूस किन है, उदासीन है। जो जवाब सेना को देना चाहिए था वो जवाब उनको नहीं दिया गया है, जिसके चलते अब और socialmedia पर अब लोग लिख रहे हैं और सुरेश चव्हाणके को सुना रहे हैं, उनको भद्दी भद्दी गालियां दे रहे हैं। जी हाँ, अब खबर जान लेते हैं कि पूरी खबर क्या है, मामला क्या है, क्यों सुरेश चव्हाणके ने सेना को अपमानित किया और सेना ने जो जवाब दिया है रिप्लाई में वो बहुत ही उदासीन है, बहुत मायूस करने वाला है। वो पूरी खबर जान लेते हैं। देखिए, दरअसल मामला था अफ्तार का। पीआरओ जम्मू डिफेंस ने अपने ट्विटर हैंडल से, आधिकारिक ट्विटर हैंडल से फोटो शेयर करते हुए लिखा था, रियल सेक्युलरिज्म इन इंडिया, यानी कि जो जो सेना है वो और हिंदुज्म को भी मानती है, बुद्धिज्म को भी मानती है, सिखिज्म को भी मानती है और वो इस्लाम को भी, मतलब जो उनको फॉलो करते हैं उनके भी, उनका भी सम्मान करती है। तो जो फोटोज उन्होंने socialmedia पर अपने आधिकारिक ट्विटर से, ट्विटर हैंडल से जो ट्वीट किए थे, उस पर सुरेश चव्हाणके ने जो लिखा था वो बहुत ही भयावह, डरावना है और जिस तरीके से उसका जवाब सेना ने दिया है वो बहुत ही मायूस किन है, उदासीन है। देखिए, सुरेश चव्हाणके ने उसी ट्वीट को रिट्वीट करते हुए लिखा है, अब ये बीमारी भारतीय सेना में भी घुस गई है, दुखद। पीआरओ डिफेंस जम्मू ने ट्वीट करते हुए लिखा है, keeping alive the tradition of secularism and iftar was organised by the Indian Army at Arnora in Doda district, Ramadan. ये देखिए, ये फोटो और ये ट्वीट इन्होंने किया था जो पीआरओ डिफेंस जम्मू है, उस पर सुरेश चव्हाणके ने जब ट्वीट किया, अब ये बीमारी भारतीय सेना में भी घुस गई है, दुखद। तो भारतीय सेना को चाहिए था कि वो उनके ऊपर, इनके खिलाफ कार्रवाई करती, लेकिन उन्होंने जो जवाब दिया है वो सुन लीजिए। जम्मू कश्मीर, जो पीआरओ जम्मू कश्मीर का जो ट्विटर हैंडल है, उसने ये ट्वीट डिलीट कर दिया।
आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से जो आदमी दिल्ली में बैठकर संविधान को बदलने की बात करता है, हिंदू राष्ट्र बनाने की बात करता है, मुसलमानों को मारने की बात करता है, वो आदमी सेना के ट्विटर हैंडल को रिट्वीट करता है और सवाल करता है, उनको अपमानित करता है कि ये बीमारी यहाँ भी घुस गई। इस पर सेना की प्रतिक्रिया जो है वो ये, ये होती है कि वो अपना ट्विटर हैंडल ट्वीट कर देती है। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये या तो इतना बड़ा दबाव है कि सेना तक के लोग जो हैं, सेना में जो बैठे हैं हमारे जवान, वो भी इस सांप्रदायिकता की चपेट में आ गए हैं और उनको भी इस तरीके का ट्वीट डिलीट करना पड़ जाता है। तो इस तरीके से लगातार जो है सांप्रदायिकता, नफरत जो है वो जगह-जगह फैलती जा रही है और सुरेश चौहान के जैसे लोग वो सेना को भी नहीं बकस रहे हैं, उनको भी अपमानित कर रहे हैं। लेकिन सेना का जो जवाब है वो बहुत ही उदासीन है। उनको चाहिए था कि सुरेश चौहान के पर कार्रवाई करते, लेकिन उन्होंने दबाव में आके, इसके पीछे क्या मजबूरी रही होगी, उन्होंने दबाव में आके वो ट्वीट ही डिलीट कर दिया। और ये ऐसा पहला मामला नहीं है कि भारतीय सेना या जम्मू जो, जो जम्मू का ट्विटर हैंडल है पहली दफ़ा इस तरीके का ट्वीट किया हो। इससे पहले भी ये देखिए, इससे पहले भी लगातार वो भाईचारा और तमाम त्यौहार मनाते आए हैं और जो socialmedia पर ट्वीट भी करते आए हैं। ये देखिए, Diwali Milan celeb organise by Rajouri Ekta committee at Rajouri, approx 200 locals including prominent personality invited. तो ये देखिए, इससे पहले जो होली मनाई गई थी, दिवाली मनाई गई थी, उसका भी इन्होंने ट्विटर के जरिए ट्वीट किया था। इसके अलावा देखिए, celebrated Holi with school children of bordering village Ding tehsil Nowshera district Rajouri. इसके अलावा ये देखिए, extend greeting and best wishes to all rank their families and Awam on the occasion of Janmashtami. Janmashtami भी सेना ने मनाई थी, अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया था। लेकिन जब इस बार उन्होंने रमज़ान में इफ्तारी का ट्वीट किया तो उस पर सुरेश चौहान के ने जो ट्वीट किया था वो बहुत ही निंदनीय है, सेना का अपमान है। और उन्होंने कहा कि ये बीमारी जो सेक्युलरिज्म की बीमारी है, जो भारत की, जो भारत की आत्मा है सेक्युलरिज्म, उसको उन्होंने बीमारी बताते हुए सेना को अपमानित किया और सेना ने जो जवाब दिया है वो बहुत ही मायूसकिन है। उन्होंने अपना ट्वीट ही डिलीट कर दिया। तो ये बड़ी खबर थी कि किस तरीके से अब जो भगवा आतंकी है, जो संविधान को नहीं मानते, जो दिल्ली में बैठकर संविधान बदलने की बात करते हैं, वो लोग अब सेना को अपमानित करती है और सेना पर भी दबाव है या जो भी इंटरनल मैटर है, सेना को भी इन जैसे चुंटुओं के खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय उनको अपना ट्वीट डिलीट करना पड़ जाता है। तो आप हालात समझ सकते हैं कि किस तरीके के हालात हैं, किस तरीके से आज ये लोग जो संविधान के खिलाफ है, जो भारत को हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, वो कहां-कहां पर बैठे हुए हैं और हर जगह से अपना काम कर रहे हैं। तो इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, आप अपनी राय जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।